Hi friends welcome back to my channel तो सुबह उठ के ही आज मैं आ गई थी फ़िश मार्केट। यहाँ पे मैं परचेस करने वाली हूँ फ़िश और साथ ही मैं वो वाला फ़िश का रेसिपी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ। तो इसके लिए हम लोगों को ओनली चाहिए टेन मिनट्स फाइव मिनट्स चाहिए फ़िश को फ्राई करने के लिए, जो कि मैंने करके रख दिया था। हल्दी, नमक और मस्टर्ड ऑयल में फ़िश को पकाना है। सब कुछ करके मैं रख दी थी, इसके लिए मुझे लगेगा फाइव मिनट्स और साथ ही में मैं एक कढ़ाई में डाल दी थी मस्टर्ड ऑयल। देखिए यहाँ पे जो घड़ी है वो भी स्टार्ट हो गया है। और साथ ही में एक मिक्सी का ले लीजिए, यहाँ पे मैं ऐड करने वाली हूँ सॉल्टेड पीनट्स। तो सॉल्टेड पीनट्स हम लोग ऐड करेंगे तो नमक थोड़ा सा सोच समझ के आप लोग यूज़ कीजिए। सॉल्टेड पीनट्स को हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। आप लोग अगर तीखा पसंद करते हो तो यहाँ पे आप लोग ग्रीन चिली ऐड करो और साथ ही में थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर लो। तो इसके बाद हम लोग आ जाते हैं कढ़ाई में। तो ऑयल गरम हो चुका था, यहाँ पे मैंने डाल दिया था काला जीरा। काला जीरा को थोड़ा सा होने के लिए हम लोग छोड़ देंगे। इसके साथ यहाँ पे ऐड कर लेंगे green chilli. Green chilli add करने के बाद इन सारी चीज़ों को होने देंगे और यहाँ पे मैंने डाल दिया था ड्राई करी लीव्स। मेरे पास ड्राई करी लीव्स ही अवेलेबल था क्योंकि मेरे पास करी लीव्स नहीं थी। अगर आप लोगों के पास फ्रेश अवेलेबल है तो फिर आप लोग फ्रेश करी लीव्स यहाँ पे डालिए। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से क्रैकल होने के लिए हम लोग छोड़ देंगे ताकि इस सारे चीज़ों का जो भी सारी चीज़ तेल के अंदर आ जाए अच्छे से। इसके बाद हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे हम लोग का वो वाला पेस्ट जो कि हम लोगों ने पीनट्स के साथ बनाए थे। तो यहाँ पे हम लोग वो वाला पेस्ट को करेंगे ऐड और साथ ही में उसके पहले हम लोग डाल देंगे हल्दी, नहीं तो फिर जो पीनट्स का पेस्ट है ना उस वो क्रैकल करना स्टार्ट कर देगा। तो देखिए जो पीनट्स का पेस्ट है यहाँ पे आप लोगों को स्मूथ एक पेस्ट बनाना पड़ेगा। इन सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार चला लीजिए ताकि सारी चीज़ों का जो स्मेल है, पीनट्स का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। इसीलिए हम लोगों ने जो पीनट्स का पैकेट आता है वो वाला लिया था। अगर आप लोग घर का पीनट्स यूज़ करते हो नॉर्मल वाला तो थोड़ा सा उसको ड्राई रोस्ट कर लीजिए, उसके बाद वो पीनट्स को ऐड कीजिए। तो इसके साथ मैं यहाँ पे डालने वाली थी mustard paste. Mustard paste readymade market में मिल जाता है, अगर नहीं है आपके पास तो फिर आप मस्टर्ड को थोड़ा सा पानी में भिगो के रखिए, उसके बाद वो पेस्ट को ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं सोची थी कि मस्टर्ड पेस्ट ऐड करूँ, मगर उसके पहले यहाँ पे एक्चुअली थोड़ा सा पानी चाहिए था क्योंकि ये पूरा सूख गया था, तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही थी पानी। और हाँ फ्रेंड्स, मस्टर्ड बहुत ही कड़वा हो जाता है वो स्मेल।
और इन सारे चीज़ों को एक बार अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग धीरे धीरे ऐड कर देंगे फ़िश को, जो कि मैंने ऑलरेडी पक फ्राई करके रख दिया था। तो यहाँ पे फ़िश को हम लोग बारी बारी के से डाल लेंगे। तो डालने के बाद इसको एक उबल तक इसको उबालने देंगे, क्योंकि एक्चुअली मस्टर्ड पेस्ट मैंने भी सोचा था कि पहले मैं mustard seed add paste add करूँ, मगर उसके बाद सोचा कि नहीं, एक बार फ़िश को होने के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये वीडियो में कोई भी एडिटिंग नहीं किया है। तो ये आप लोग जो टाइम देख रहे हो ये एकदम परफेक्ट टाइमिंग है, यहाँ पे कोई भी मैंने कटिंग नहीं किया है। तो ये एकदम पूरा फुल वीडियो है। तो एक बार फ़िश को आप लोग हल्के हाथों से उलट पलट कर दीजिए, अच्छे से फ़िश थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, थोड़ा सा कुक हो जाए। उसके बाद यहाँ पे बाकी सारे जो चीज़ है यहाँ पे ऐड करेंगे। तो अगर आप लोग नॉर्मल ड्राई रोस्ट वाला पीनट्स यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोग इसमें नमक डाल दीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी मस्टर्ड जो पेस्ट हम लोगों का था वो डाल दिया था और साथ ही में मैं गैस को भी ऑफ़ कर दी थी। तो इन सारे चीज़ों को डालने के बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही थी थोड़ा सा स्पाइस लेवल को बढ़ाने के लिए ग्रीन चिली पेस्ट जो कि मेरे पास थे। अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप लोग नॉर्मल ग्रीन चिली को डालिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और पानी डाला है क्योंकि ग्रेवी थोड़ा सा थिक हो गया था। अगर आप पीनट्स के साथ बनाते हो तो ग्रेवी ठीक होना बनता ही है। इन सारी चीज़ों को आप लोग अच्छे हाथों से थोड़ा सा चला दीजिए। चलाने के बाद यहाँ पे आप लोग चाहते हो तो यहाँ पे ढक दो, थोड़ा सा ये सारी चीज़ हो जाएगा। तो देखिए मेरे फ़िश का करी जो भी था वो बन के तैयार हो गया था। फोर मिनट्स ही मुझे लगा था। हाँ, फ़िश को पकाने के लिए भी मुझे फाइव मिनट्स लगा था। तो देखिए ये fish curry बन के हो गया है तैयार और अभी टाइम हो रहा है ओनली फाइव मिनट्स हम लोगों को लगा और फाइव मिनट्स लगा था फ़िश को फ्राई करने के लिए। तो है ना ये कमाल की। तो टेन मिनट्स में आपका जो fish curry है वो बन के तैयार हो गया है। आ तो चलिए मैं यहाँ पे इसको सर्व करूँगी राइस के साथ। आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ कि ये कैसे बन के तैयार हो गया है। देखिए ये थोड़ी देर के बाद थोड़ा सा थिक हो गया है डालने के बाद। तो चलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को सर्व करके भी दिखा देती हूँ। हेल्पफुल लगा है, वीडियो पसंद आए है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करना मत भूलिए, ताकि आप लोगों के लिए मैं नए नए रेसिपी ला सकूँ। तो thank you for watching, have a nice day, bye bye and take care.